अ, मुझे नहीं पता, पर ऐसा लगता है कि मेरे पेरेंट्स मुझ पर ध्यान नहीं देते। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि मैं हूँ ही नहीं।
हाँ।
वो ना शायद मुझे कुछ ज़बरदस्त करना पड़ेगा, जैसे कि अपने बालों को रंगना।
हम्म। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। अच्छा दोस्त या रोमांटिक साथी बनने के लिए सबसे बड़ी बात ये सीखना है कि दूसरे व्यक्ति के साथ ठीक से बात कैसे की जाए। अच्छा listener banne ka matlab sirf doosre vyakti ko bolne dene se kahin zyada hai. आपको अच्छी तरह सुनना चाहिए कि वो क्या कहना चाहते हैं, ताकि आपको उनकी बात के पीछे का मतलब ठीक से समझ आए। अच्छा listener banne के लिए आप कुछ चीजें कर सकते हैं। ध्यान दें, इधर उधर की चीजों में अपना ध्यान बंटने ना दें। अपने फोन पर मैसेज या स्क्रोलिंग ना करें। दूसरा व्यक्ति जो भी कहे उसे जज ना करें, उन्हें उनका ख्याल पूरा करने दें, इस बात की चिंता किए बिना कि आप कोई मतलब या निर्णय पर पहुंच जाएंगे। ये सोचकर समय बर्बाद ना करें कि आप आगे क्या कहने वाले हैं। ये करना थोड़ा मुश्किल है अगर आप बचाव की मुद्रा में हैं। हमदर्दी दिखाएं। हमदर्दी मतलब आप दूसरे व्यक्ति को ये दिखलाएं कि आप उनकी फीलिंग्स को महसूस कर सकते हैं। किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन तब तक ना दें जब तक कि आपसे पूछा ना जाए। ज्यादातर लोगों को सिर्फ साथ चाहिए। वो चाहते हैं किसी को अपनी बात सुनाना, ना कि प्रॉब्लम का सोल्यूशन। सवाल पूछकर निश्चित करें कि आपको दूसरे व्यक्ति की बात समझ आ रही है, पर बीच में ना टोकें। उनके रुकने का इंतजार करें। रिएक्शन दें। अपना सर हिलाएं या उन्हें वापस कहें, जैसे तुम बहुत एक्साइटेड होगे या ये तो गलत है। एक अच्छा listener बनना एक बहुत ज़रूरी स्किल है और ये आपको एक अच्छा बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड बना सकता है। लोगों को अच्छा लगता है कि उन्हें कोई सुने, खासतौर से वो जिनकी उन्हें परवाह है। और अगर आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, जो हम सभी को होती है, इसे ट्राई करें अपने क्लोज friends और फैमिली मेंबर्स के साथ। <laughs> नो कबीर, तुमने बालों को क्या किया? ऐसा कुछ भी करने से पहले तुम्हें मुझसे जरूर बात करनी चाहिए। खैर, तब तक के लिए TeenBook dot in या Amaze dot O R G पर आना मत भूलना और बहुत से वीडियोस के लिए बाय।